एक समय की बात है, एक छोटे से गाव में एक किसान रहता था, उसका नाम रामचंद्र था, रामचंद्र एक बहुत ही मेहनती और परिश्रुमी किसान था, वह गाव के खेतों में दिनरात मेहनत करता और अपने परिवार को आवशकताओं के लिए पूरी तरह से संतुष्ट करता था, एक दिन गाव में अकाल पर गया, बारिश नहीं हो रही थी और जमीन सूख गई थी, सभी किसानों को अपनी फसल के लिए चिंता होने लगी, लेक से सिंचित करना शुरू किया, वह रात दिन मेहनत करता रहा, पानी की बचत करता रहा और पौधों की देखभाल में विशेश ध्यान देता रहा, दूसरे किसान उसे हनस्ते और मजाक उडाते रहे, पर रामचंद्र अपने लक्षे के प्रतिसदा संकल पबद रहा, कुछ स मेहनत और धैरे उसे उनके सपनों की प्राप्ति तक पहुचा रहे थे, फसल काटने के बाद, रामचंद्र ने अपनी परिवार के साथ आराम से खुशाल जीने का आनंद लिया, उसकी मेहनत और परिश्रम ने उसे गर्व महसूस करवाया, वह गाव के बाकी किसानों के लि प्रेरित करते रहे, इस कहानी से हमें यह सिख मिलती है कि मेहनत, परिश्रम और समर्पन किसानों के लिए अत्यंत महित्वपूर्ण है, यदि हम मेहनत करें और परिश्रम करें, तो हम सफलता के मार्ग पर चलने में सफल हो सकते हैं, चाहे कितना भी कठीनाया आएं.